पूर्णिया के बनमनखी प्रखंड स्थित प्रसिद्ध BhaktPrahladMandir की जमीन को लेकर दो पक्षों में बढ़ते तनाव पर प्रशासनिक पहल के बाद विराम लग गया। बता दें कि बीते कुछ दिनों से मंदिर की पाँच एकड़ ग्यारह डिसमिल जमीन को लेकर दो पक्षों के बीच तनातनी का माहौल था। पिछले साल भी भगवान नरसिंह मंदिर की जमीन को लेकर गांव के दो पक्षों के बीच जबरदस्त झड़प हुई थी। इससे बिहार के इस प्रमुख पर्यटन स्थली में आने वाले श्रद्धालुओं और पर्यटकों में भारी कमी देखने को मिला। बुधवार को पुरानी नंदगोला गांव में नरसिंह मंदिर की संपत्ति का रखरखाव, लीज निर्धारण और जीर्णोद्धार को लेकर बनमनखी SDO राजीव कुमार ने ग्रामीणों के साथ सामूहिक बैठक की। विवादित मामले को सुलझाने के लिए SDO राजीव कुमार, एसडीपीओ रमेश कुमार सहित कई दूसरे पदाधिकारी भी मौजूद रहे। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि मंदिर की चिन्हित पाँच एकड़ ग्यारह डिसमिल जमीन जिसका कोई लीज नहीं दे रहा है, वे सत्रह हजार रुपए बीघा के हिसाब से मंदिर कमेटी के खाते में जाएगा। ऐसा न करने वाले और मंदिर के विकास में अवरुद्ध साबित होने वाले तत्वों के खिलाफ सख्ती से निपटते हुए कार्रवाई की जाएगी। इसके अध्यक्ष सीओ होंगे। इस खाता का संचालन मंदिर कमेटी के अध्यक्ष एवं सचिव करेंगे। इस आमदनी से मंदिर का जीर्णोद्धार किया जाएगा। मंदिर की जमीन लगभग एक दर्जन ग्रामीणों के पास है। लीज की राशि अग्रिम के रूप में भुगतान खाते के माध्यम से होगा। साथ ही दो पक्षों में पिछले साल हुए तनाव को प्रशासनिक पहल से समाप्त किया गया है। इस संबंध में धमदाहा SDO राजीव कुमार ने बताया कि मंदिर की जमीन को लेकर उनके नेतृत्व में बैठक हुई थी। सौहार्दपूर्ण वातावरण में सारे मामले को खत्म कर दिया गया है। मंदिर की जमीन से भी जो आमदनी होगी वह मंदिर की कमेटी के खाते में जाएगा। इससे मंदिर का विकास किया जाएगा। साथ ही हिंदू धर्मावलंबियों के इस प्रसिद्ध पर्यटन स्थली में आने वाले श्रद्धालुओं और पर्यटकों में एक बार फिर से बढ़ोतरी की आस दिख रही है।